कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी के प्रोग्राम Shakhsiyat में, जिसमें हर बार हम आपको एक नई Shakhsiyat से रूबरू कराते हैं। ऐसे ही आज एक Shakhsiyat हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जो कि लखनऊ की विधानसभा मोहनलालगंज से बीजेपी की दावेदारी कर रहे अमरेश कुमार रावत आज हमारे साथ मौजूद है। आज इनकी जर्नी पर हम बात करेंगे कि किस तरीके से उनका आज तक का सफर रहा है। तो आइए सीधे बात करते हैं अमरेश कुमार रावत जी से।
भैया जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
सर, आपका हमारे प्राइम टीवी के शो Shakhsiyat में बहुत बहुत स्वागत है। तो सर, हम लोग अपने इस प्रोग्राम में हमेशा से अपनी Shakhsiyat की जानकारी लेते हैं, Shakhsiyat की जर्नी पर हम बात करते हैं। तो आज हम आपकी जर्नी के बारे में जानना चाहेंगे। तो सबसे पहले हम आपका शुरुआती दौर जानना चाहेंगे कि किस तरीके से आपका शुरुआती माहौल रहा है, क्योंकि एक परिवार जो होता है वो एक नींव होता है हमारे आ, किसी भी काम को लेकर। तो ये है कि हम आपके पहले पारिवारिक परिवेश के बारे में जानना चाहेंगे।
परिवार में हमने उन्नीस सौ बानवे तक शिक्षा ग्रहण की और मेरे भाई, तीन भाई हैं हम लोग, और पिताजी हमारे पढ़े लिखे नहीं थे, अनपढ़ थे, कृषि करते थे, खेती किसानी का काम था। कभी मेरी नौकरी में रुचि नहीं रही। भाई लोग चाह रहे थे, बहुत प्रयास किए कहीं, लेकिन मैंने सर्विस में कभी रुचि नहीं रही, ना किए। फिर मैंने कुसुम राय जी ने चुनाव लड़ा उससे, भारतीय जनता पार्टी से सभासदी का। हम उनके साथ जुड़े थे। फिर बाबूजी के साथ मेरा लगाव रहा माननीय कल्याण सिंह जी से, और फिर उसके बाद हम बराबर जुड़े रहे उन्हीं से। फिर 2007 में एक सामाजिक संगठन बना, पारख महासंघ। हमने वो सामाजिक संगठन कबीर साहब के शब्दों से जुड़ा हुआ था, लैस था। वो बहुत पसंद आया क्योंकि वो राजनीतिक नहीं था, सामाजिक था। समाज को जो है सही दिशा में ले जाने का वर्क उसमें होता था, उससे हम जुड़े रहे बराबर। और एक बार केवल बाबूजी जब उसमें अलग हट करके राष्ट्रीय क्रांति पार्टी बनाई, उसमें एक बार हम चुनाव लड़े।
और निरंतर लगे रहे, क्योंकि जो पुलिस का रवैया उस समय का था, काफ़ी लोग पीड़ित आया करते थे और लोगों के बीच अक्सर ऐसी बात हुआ करती थी। तो मैंने एक चुना कि राजनीति में ही ऐसा हो सकता है जो इन लोगों की मदद की जा सकती है। और मैं एक बार खुद ही गाड़ी चला रहा था और एक व्यक्ति साइकिल से ऐसे ही गिर गया। मैं टेंपो चला रहा था, टैक्सी, और वो पुलिस वाला आ कर के मुझे जो है झापड़ मारा और गाड़ी रोक ली कि तुमसे हुआ। जब वो उठ के बोला कि नहीं ये गाड़ी नहीं दूसरी है, तब भी वो बगैर कुछ लिए दिए छोड़ना नहीं चाह रहा था। तभी से मेरे मन में आ गया कि इन लोगों को ठीक करने का एक ही रास्ता है, वो है राजनीति, जो समाज की सेवा भी की जा सकती है और इन लोगों को दुरुस्त रखा जा सकता है। तो फिर मैं निरंतर लगा रहा और 2010 से मैं इधर मोहनलालगंज में प्रभावी उससे जुड़ा रहा और फिर ये मन बना काफ़ी लोगों के बीच में चुनाव लड़ने का, विधानसभा का। तो 2017 में पूरी उम्मीद थी टिकट भी मिल जाएगा, पार्टी में जुड़े भी रहे, लेकिन टिकट ना मिलने की वजह से सीट छूट गई। काफ़ी पदाधिकारी लोग जो भी संगठन के थे, जो भी मेरे संगठन के पारक महासंघ के थे, जो भी भारतीय जनता पार्टी के लोग थे, उनको बहुत कष्ट हुआ कि कमल के फूल का निशान नहीं आया, सीट अलायंस में छूट गई। इस बार संगठन संगठन ने चिंता करके मुझे अपना दल और भारतीय जनता पार्टी और निषाद पार्टी से संयुक्त प्रत्याशी बनाकर माहौल एक बहुत अच्छा बना दिया। पार्टी को जो अब तक बहुत चिंता थी कि कमल के फूल से अगर टिकट अमरेश जी को मिलता है तो बड़ी खुश, और मिल गया, पार्टी ने आशीर्वाद दे दिया, तो बहुत खुशी लोगों में है इस चीज़ की। और इस बार कमल खिलेगा, जो आज़ादी से लेकर के अब तक की भारतीय जनता पार्टी का कोई भी विधायक वहाँ मोहनलालगंज में नहीं रहा। पहली बार ऐसा हो रहा है, होने जा रहा है और बहुत अच्छी वोटों से जीत भी दर्ज होगी और लोगों का जो माहौल खुशी का है वो बरकरार रहेगा।
आ, सर, आपने अभी एक महासंघ की बात की, जो पारख महासंघ में आप जुड़े थे, तो उसमें कब से जुड़े हैं और किस तरीके से काम
मैं शुरुआत से 2007 से पारख महासंघ में का मैं जिला अध्यक्ष हूँ लखनऊ का, तब से जुड़े हैं और बराबर संगठन में लोगों को अच्छी रास्ते पे जाने का और राजनीति में अपने आप को परखने का भी उनको सिखाया जाता है, बताया जाता है। इसलिए कि आप राजनीति में किसी के बहकावे में और जातिवाद में और धर्मवाद में बंटने का काम मत करें। आप पाँच साल के लिए बंध जाते हैं तो जो भी कैंडिडेट हो, जो भी प्रत्याशी हो, उसको परखिए कि ये व्यक्ति हमारे लिए सही है कि नहीं है और ईमानदार है या नहीं है। पता चले कि लालच में आप कहीं मुड़ गए और फिर बाद में पछताते हैं, तो ये कोई भी इस चक्कर में ना पड़े। तो यही सबको बताया जाता है हम लोगों की तरफ से कि आप दो रुपए की डेली खरीदते हैं, एक रुपए की, जो कितनी मेहनत से कारीगर बनाता है मिट्टी की, जो दीपावली में यूज होती है, उसको बीस बार बीस बार छांटते हैं अगर बीस रुपए की लेते हैं तो फिर ये इतनी कीमती वोट देते हैं तो देने वालों को तो परखिए कैसा है कैसा नहीं है। ये हम लोग निरंतर जनता में लोगों को बताने का काम करते हैं।
बाकी अमरेश जी, जैसे आप बोल रहे हैं पारख महासंघ से आप जुड़े थे और उसमें कई समाज सेवा वाले कार्यक्रम किए हैं आपने, तो उसमें यह है कि एक समाज सेवा, राजनीति और अपने परिवार में किस तरीके से आप सामंजस्य बिठाते थे?
राजनीति में समाज में अक्सर कभी कोई चाहे लड़कियों की शादी हो, कन्याओं की शादी में मैं बढ़ चढ़ के भाग लेता हूँ और ज़रूर पहुँचता हूँ, भले ही किसी लड़के की शादी में ना पहुँचूँ, लेकिन कन्याओं की शादी में पूरा सहयोग और समर्थन करता हूँ और पहुँचता हूँ। और जो भी पीड़ित लोग होते हैं उनके लिए निःशुल्क मैं पूरा मतलब पूरा ईमानदारी से जो लोग कहते हैं समाज सेवा, मैं वही करता हूँ। समाज सेवा तभी हुई जब आप पूरे अपने उससे किसी लालच में और किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए न जुड़िए और पूरी दिल से मदद करिए, वही समाज सेवा है। और वो मैं निरंतर लोगों के बीच में रहकर करता हूँ और मित्रवत सबसे जुड़ करके रहने का एक मेरा अपना सिद्धांत है, वो बराबर बनाए रखता।
जी, तो उसी तरीके से मतलब आप समाज सेवा और परिवार सब
परिवार में परिवार में जो है आ, मैंने परिवार की चिंता उतनी रहती है। मेरे दो लड़के हैं, एक लड़की है। लड़का आईएएस की तैयारी कर रहा है और उससे छोटा बेटा पीसीएस की तैयारी कर रहा है। बिटिया मेरी नीट की कोचिंग कर रही, इस बार जो है नहीं निकल पाई, दोबारा फिर कर रही है। तो मैंने बच्चों के राजनीति से हट के उसमें लगाया है। अब मेरा ये चुनाव है तो मेरा बेटा दिल्ली में था, वो भी आ गया है, तो परिवार पूरा लगा हुआ है कि क्षेत्र में ही बराबर चौबीस घंटे रहते हैं।
और सभी लोग मेहनत कर रहे हैं।
बाकी सर, जैसे कहते हैं ना कि हर इंसान की एक राजनीतिक पृष्ठभूमि होती है, तो क्या आपकी भी कोई ऐसी पृष्ठभूमि रही है या आपके पहले जो पूर्वज हैं उन्हों उन वहाँ पे भी कुछ राजनीति का कुछ ऐसा था जिस वजह से आप राजनीति में?
नहीं, मेरे परिवार में राजनीतिक कुछ नहीं रहा। मेरे पिताजी किसान थे और मैं तेरह साल की उम्र में मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए थे और डेढ़ साल की उम्र थी तब मेरी माताजी एक्सपायर हो गई थी। तो मैं अपनी माँ का तो चेहरा भी नहीं जानता हूँ कैसे थी कैसी नहीं थी। और पिताजी तेरह साल की उम्र में एक्सपायर हो गए थे। भाई लोगों के बीच में पढ़ाई लिखाई किया, business से जुड़ गए, खेती किसानी भी करते रहे और फिर धीरे धीरे करके हम जो है राजनीति में जुड़ गए। वो तो जोड़ने का काम सबसे बड़ा माननीय कुसुम राय जी ने किया, जो बाबूजी से मिला करके फिर मुझको बहुत पसंद आया। बाबूजी ने एक उसमें सिकंदराबाद चौराहे पे मुख्यमंत्री जब थे तो उन्होंने उदा देवी पासी की मूर्ति का स्थापना की थी। तो मुझे ये लग गया कि बाबूजी किसी जात विशेष पे काम नहीं करते हैं, बाबूजी सभी का जो है मान सम्मान रखते हैं पार्टी में। उनको उस हिसाब से मैंने उनको बहुत पसंद किया। बाबूजी नहीं हैं बीच में, बड़ा कष्ट है उनके, उनसे जुड़ने का मुझे बहुत बहुत दिल से मेरा लगाव था और तभी से मैं बीजेपी में जुड़ा रहा बराबर। एक और लोग थे, आईपीएस रिटायर्ड थे, ईश्वरदीन रावत जी, वो पासी जागृत के मंडल के अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के। उनसे मैं जुड़ा रहा। सीतापुर में भी मैंने काम किया है काफ़ी दिन उनके साथ, करीब तीन चार साल। तो एक लगाव रहा है राजनीति से, मैं बराबर किसी न किसी माध्यम से भी लगा रहा। मैंने उनके पास नौकरी भी की है, उनकी गाड़ी चलाता था बाबूजी की, ईश्वरदीन रावत जी की, और आठ सौ रुपये महीने की मुझे वेतन मिलता था। फिर धीरे धीरे दो हज़ार रुपये बढ़ के मिलने लगा। लेकिन फिर उसके बाद धीरे धीरे हम अपना काम करने लगे, खेती किसानी में सब्जी बोना ये सब करना। फिर ऊपर वाले ने बड़ा ईमानदारी से मैंने काम किया। मेरे आज इस जीवन में, आज सैंतालीस साल की उम्र में एक भी मेरे नाम का कोई मुकदमा नहीं, एक एप्लीकेशन नहीं किसी थाने पे, क्योंकि मेरा कोई ऐसा दिल दिमाग में ऐसी भावनाएं नहीं है उस टाइप से कि ऐसा कुछ बोलूं कि किसी के दिल को ठेस पहुंचे। ये मैंने कभी सीखा नहीं, मेरे खून में नहीं ऐसा। तो ऐसा कभी हुआ नहीं। लेकिन उन सबके साथ रह करके, बाबूजी के साथ, ईश्वरदीन रावत जी के साथ, वो राजनीति में रुचि बढ़ती चली गई और फिर मैं यहाँ तक आज पहुँचाया।
बाकी सर, जैसे हर हर इंसान की जो ज़िंदगी का जो जो भी सफ़र रहता है उसमें कई तमाम संघर्ष रहते हैं। वैसे तो आपने अभी मेरे को बताया कि काफ़ी चीज़ें रहीं, और कौन-कौन से खास ऐसे कौन सा संघर्ष ऐसा रहा जो काफ़ी मुश्किलें आपकी रहीं और जिसका आपने बहुत ही अच्छे से उसका सामना किया?
बहुत मुश्किलें रही। मैं जब राजनीति में भी समय निकाल के लोगों के बीच जाता था, परिवार को भी चलाना होता था, तो मैं रात रात को उठ करके, सुबह उठ करके पूरा काम करके और नौ दस बजे निकल जाता था खेती का काम करके। रात में मैं खेत में लेटता था, जैसे आलू की बुआई होती थी, आलू खुदा पड़ा है तो उसको वहीं लेटना होता था। फिर दिन में जो है वाइफ मेरी लेबर वेबर लगा करके अपना सब लग करके उसको जो है भी वो दिन में काम वो देखती थी। ऐसा करके वो बड़ा संघर्ष का दौर रहा, पैसा भी नहीं था। लेकिन मैं ये वादे के साथ कहता हूँ और लोगों को विश्वास दिलाता हूँ, आप नियत में खोट न रखिए, ईमानदारी से काम करेंगे तो आपको तरक्की मिलेगी और मजबूत मिलेगी। मैंने पूरी जीवन में बड़े ईमानदारी से काम किया है और आज ईश्वर ने सभी के सहयोग और कृपा से, ईश्वर के आशीर्वाद से सब कुछ मुझे प्राप्त है, कोई इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है। और दिक्कत मेरे अंदर बहुत बड़ी सोच नहीं है कि मैं जहाज़ मिल जाए तो उससे चलूं। भाई खाना पेट में अन्न है, भोजन की व्यवस्था है ही है, ऊपर वाले ने कर दी सबके सहयोग से, और चलने के लिए वाहन हो गए, बस इतना काफ़ी है। रहने के लिए घर है, इससे ज़्यादा कुछ बहुत बड़ी मुझे मेरी ख्वाहिश रहती नहीं है कि मुझको बहुत कुछ मिल जाए। मैं उससे दूर रहता हूँ। बहुत बड़ा आदमी बनने की इच्छा मेरे अंदर बिल्कुल नहीं, मैं उनसे बहुत दूर इसलिए रहता हूँ कि कुछ सुकून रहे दिल में। नहीं, मैं देखता हूँ कि लोग परिवार से एक एक साल मिल नहीं पाते हैं, वो जहाज़ से वहाँ लंदन में व्यापार कर रहे हैं और पत्नी जहाज़ से रूस में काम कर रही है, बेटे अमेरिका में हैं, तो ऐसा काम करने से कोई फ़ायदा नहीं है। मैं ये सोच नहीं बिल्कुल।
अमरेश भैया जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
बाकी सर, जिस तरीके से अब 2022 का जो विधानसभा का जो चुनाव, इसमें तमाम कई बड़े दल उसमें मौजूद हैं, जिसमें सभी लोग विकास के मुद्दे पर बात कर रहे हैं। जिसमें समाजवादी पार्टी की अगर हम बात करते हैं तो वो कहते हैं कि विकास कार्य उन्होंने किए हैं और मौजूदा सरकार सिर्फ शिलान्यास पर शिलान्यास कर रही है।
ऐसा कुछ नहीं, सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज़्यादा विकास कार्य किए हैं। विकास कार्य किए नहीं हैं, जनता के दिल में उतार दिए हैं। जो लोगों को लगता है कि चीज़ें सही स्थिति में हुई हैं, अब तक लोग जो करते थे वो सरकार को अपना, अपनी खुद की स्वयं की धरोहर समझते थे, लेकिन ऐसा हमारी सरकार में नहीं है। सरकार में जो भी चीज़ें हैं वो जनता की मान करके हमारे मुख्यमंत्री जी भी करते हैं, सभी पदाधिकारी उस हिसाब से काम करते हैं। जैसे अभी 2020 में ऐसी विषम महामारी कोरोना जैसी बीमारी आई, जिसमें सभी हमारे भारतीय जनता पार्टी के, हमारे पारक महासंघ के जितने भी लोग थे बराबर लोगों की मदद में रहे, जिसमें हमारे कई विधायक और मंत्री आज हमारे बीच में नहीं हैं, कोरोना से उनकी मौत हो गई। तो लेकिन और दल कोई निकल करके नहीं जनता के लिए निकले और काम नहीं किए। अगर निकले होते तो उनका भी दिखता जनता के बीच में कि हाँ उन लोगों ने कुछ किया है। लेकिन हमारी भारतीय जनता पार्टी ने भोजन की व्यवस्था करके और यहाँ तक कि गैस सिलेंडर में भी पैसे दे करके गैस भराने का भी काम किया। वो इसलिए किया, गरीब जनता जो डेली वर्कर थे उनको अगर ये भोजन की व्यवस्था ना होती तो कोरोना से तो शायद बच जाते, लेकिन भूख से हमारी आधी जनता देश की आज हमारे बीच ना होती। हमारी सरकार ने, मुख्यमंत्री जी ने, प्रधानमंत्री जी ने बराबर जो है उनको फ्री में राशन दे करके, तमाम जो है खाद्यान्न व्यवस्थाएं करके और पार्टी के लोगों ने किया, जिससे आज जो है काफ़ी हद तक कंट्रोल में है और गरीब जनता बची हुई है। इसका गरीब जनता में बड़ा मैसेज है कि हम ऐसी जो आदमी डेली काम करता था, एक दिन के लिए मजदूरी किया, शाम को उसका चूल्हा जलता था और तीन महीने का लॉकडाउन हुआ, सारी फैक्ट्री बंद, सारे काम बंद थे, तो भूख से अगर मरते तो ऐसे लोगों की बड़ी जो है नुकसान होने, क्षति पहुंचने का काम होता। लेकिन हमारी सरकार ने बराबर अच्छे काम करके उनको सबको बचाने का काम किया।
जी, बाकी सर हर पार्टी का अपना एक एजेंडा होता है, नेता का अपना एजेंडा होता है, आप किस एजेंडे के साथ जनता के बीच में उतरेंगे?
हम जनता के बीच में, जनता सब जानती है, इतने दिन से हम रहे हैं बीच में सबके, जनता भी जानती है जितना हम जो कहते हैं वही करते हैं। लफाजी मेरे अंदर है नहीं जुबान में। मैंने वादा किया है जो भी सड़क के अधूरे काम हैं, कन्या डिग्री कॉलेज, कन्या इंटर कॉलेज भी अपने क्षेत्र में खुलवाने का वादा किया है जनता से। जो भी रोडें अधूरा है, अधूरी बनी हैं, गड़बड़ पड़ी हुई हैं, जो नहीं बन पाई हैं अब तक, अभी विधायक जो थे समाजवादी के, अगर वो करना चाहते तो कर सकते थे काफ़ी हद तक काम, लेकिन उन लोगों के अंदर एक छत सत्ता खोने का जो विरोध रह, रहता है दूसरी सत्ता से, ये नहीं होना चाहिए। सरकार अगर कोई भी बन जाए, अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई तो सबकी सरकार है, कोई एक एक लोग की थोड़ी है। लेकिन वो लोग समझ ऐसा व्यवहार करने लगते हैं, जैसे समाजवादी सरकार बनती है तो वो अपने आप को जाहिर करती है, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे नहीं हैं। ये सब नहीं होना चाहिए। और हम मोहनलालगंज विधानसभा में जनता हमें चुनेगी और हम सारी जनता का काम करेंगे, उसमें भेदभाव नहीं रखेंगे। ये हमारी पार्टी में सिखाया नहीं जाता है। हमारी पार्टी में सब जितनी भी जनता है उसको अपना समझ के सबका काम किया जाता है, वो काम करेंगे और किसी भी पूरी पारदर्शिता रखेंगे जो भी वर्क होगा, क्योंकि हमारी पार्टी में कोई भी एक अभी तक ऐसे भ्रष्टाचार नहीं दिखे होंगे। ये हमारी पार्टी को बर्दाश्त नहीं है और ईमानदारी से काम करेंगे जनता के बीच में, एक एक पैसे का जनता को हिसाब देंगे। जो भी विधानसभा में विधायक की निधि से लेकर के जो भी वर्क होंगे, उनको लगेगा कि ये अच्छा काम अब शुरू हुआ है।
बाकी जैसा बीजेपी की विचारधारा के बारे में आपकी क्या राय है और आप बीजेपी की विचारधारा को अन्य पार्टियों की विचारधारा में क्या अंतर देखते हैं?
भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा बहुत अच्छी है। अन्य पार्टियों में लोगों के लिए विचारधारा अच्छी नहीं है। हमारी पार्टी में हर व्यक्ति को कहीं भी पहुंचने का उसकी योग्यता के हिसाब से, उसके काम के हिसाब से उसको जगह मिल सकती है, चाहे वो विधानसभा में हो, चाहे लोकसभा में हो, चाहे मंत्रिमंडल में हो, चाहे मुख्यमंत्री, चाहे प्रदेश अध्यक्ष, चाहे राष्ट्रीय अध्यक्ष, कहीं भी हर वर्ग का आदमी अगर वो वर्कर उस हिसाब से योग्यता उसकी है, काम करने की क्षमता है, उसको स्थान वहाँ मिलेगा। लेकिन अन्य दलों में ऐसा कुछ नहीं है, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, इनमें जो भी है वो तय करके रखे हैं कि हम ही होंगे, हम ही होंगे और हमारे परिवार से होंगे, दूसरा व्यक्ति उस समाज का भी उस जगह पे नहीं पहुंचेगा। ये उन लोगों ने बना रखा, लेकिन हमारी पार्टी में ऐसा नहीं है। कोई किसी भी व्यक्ति का जो पार्टी में वर्कर है, पार्टी संगठन से जुड़ा है, उसका ना, नंबर आ सकता है कहीं भी भी, चाहे वो मुख्यमंत्री पद पे हो, चाहे प्रधानमंत्री पद पे हो, चाहे कहीं भी, उसको योग्यता के हिसाब से पूरा जांच परख के हमारी पार्टी उनको जो है उस जगह पे बिठाने का काम करती है।
बाकी जिस तरीके से बीजेपी हमेशा से ही बोलती आई है कि बीजेपी पार्टी जो है वो एक जीती हुई पार्टी है, उसके बाद भी ये जो इस विधानसभा में इतना प्रचार प्रसार किस लिए किया जा रहा है?
नहीं, प्रचार प्रसार तो ये तो चुनाव में सभी लोग करते हैं। अपनी चीज़ों को बताने के लिए हमने क्या किया क्या नहीं किया, हमारी सरकार ने क्या क्या किया अब तक, ये अगर नहीं बताएंगे तो गांव में जाइए आप तो अभी इतनी व्यवस्था नहीं है। ये तो अब हमारे यहाँ हो गई है बिजली की व्यवस्था, जो गांव-गांव बिजली पहुंच गई है, वरना हमारे यहाँ अभी मोहनलालगंज में 2014 के पहले करीब 135 गांव ऐसे थे जिनमें न पोल था, न लाइट थी, न बिजली, कोई भी व्यवस्था नहीं थी। तो जब ऐसी व्यवस्था नहीं है तो टीवी आदमी न्यूज़ देखे तब जान पाता है बहुत चीज़ें, या पेपर पढ़े। तो गरीब जनता, किसान इतना समय नहीं रहता है कि वो एक घंटे सुबह पेपर पढ़े, सुबह तो खेत में जाता है, अपना काम करता है। तो ऐसे में हम लोग जाते हैं चुनावी समय, जो चीज़ों को बताते हैं कि सरकार से जो चीज़ें आपको मुहैया हुई वो आपको प्राप्त हुई, मिल रही कि नहीं मिल रही। अगर कोई छूटा तो उसको बताते हैं कैसे क्या मिलेगा, आपकी ये कमी छूट गई। तो लोग बड़ा खुश हैं इस चीज़ से, इस सरकार से। सबसे बड़ी खुशी जो हमको देखने को मिली वो ये मिली कि गुंडेगर्दी ख़त्म हुई, अमन चैन लोगों को है, क्योंकि आर्थिक स्थिति से जो कमज़ार कमज़ोर व्यक्ति होते थे उनको सबसे बड़ा कष्ट होता था कि दहशतगर्द जब वो निकलते थे उनके गांव गरीब से करीब से, तो उनको दिल बिल्कुल बैठने लगता था कि भैया जल्दी अंदर हो जाओ, ऐसा ना हो ये हमरे ऊपर गुस्सा आ जाए। एक गाड़ी लेके चलें तो दुई नाला इधर धरे हैं, दुई इधर, तो आदमी यूँ ही डर के बहुत लोगन का अटैक पड़ जाता था। पता चले चाहे जी की खेती पर चढ़ गए, उमा कब्जा कर रहे हैं, प्लाट पर कब्जा कर रहे हैं। आज पाँच साल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही, ऐसे एक भी कृत्य सामने नहीं आए। इससे गरीब जनता जो है वो बहुत खुश है।
बाकी आ, हर एक नेता का एक अलग अंदाज होता है, एक अलग तरीका होता है जनता को, जनता के बीच जाने का। आपका क्या अलग अंदाज है जिस उस अंदाज के साथ आप जनता के बीच जाते हैं?
जनता के बीच में गए हैं, ये अंदाज है हमारा। पूरी की पूरी विधानसभा में एक ऐसा माहौल बनाएंगे जिसे राम राज्य आने का एक लगाव हो और प्रेम और मित्रवत लोगों के बीच में जोड़ने का काम करेंगे। और मैंने अभी तक यही काम किया है। मैं बहुत उस टाइप का काम पसंद नहीं करता हूँ जैसे दूसरे दल के या दूसरे लोग जिनकी भावनाएं होती हैं, वो लोग ऐसा करते हैं कि आप एक भाई को लड़ाते हैं, दूसरे भाई को दूसरी तरफ लड़ाते हैं, ये लड़ा करके वो किसी को अपनी तरफ करते हैं, ये सब काम करते हैं। इन सब चीज़ों से मुझे बहुत नफ़रत है। ये नहीं होना चाहिए। इंसान है, सभी को अगर दिल से लगा के रखोगे, आज नहीं कल उनकी समझ में आएगा और वो आपसे जुड़ते चले जाएंगे। हम ऐसी एक माला बनाएंगे विधानसभा की कि हर एक दूसरे के बाद जुड़ता चला जाएगा और लड़ाई झगड़ा आपस की जो द्वेष की भावनाएं हैं वो ख़त्म करने का काम करेंगे। सबसे पहला मेन मुद्दा मेरा यही रहेगा।
बाकी सर 2022 का जो विधानसभा का चुनाव है, काफ़ी दिलचस्प सा ये चुनाव होने वाला है, और आप को क्या मानते हैं कि कौन इस सत्ता तक अपनी पैठ बना पाएगा?
ये देखिए, हमारे यहाँ बिल्कुल फाइनल है। अब तो चुनाव है, मैं तो कहता हूँ चाहे कल वोटिंग हो जाए, पचास हज़ार प्लस मेरा जीतने का जो टारगेट है ये रहेगा। जनता ने तय कर दिया है और जीत निश्चित है विधानसभा में, दूसरा कोई है नहीं लड़ाई में। मेरे बाद दूसरे नंबर पे समाजवादी का नंबर रहेगा कैंडिडेट का, बाकी कुछ नहीं। सरकार बनना तय है। जनता ने मन में ठान लिया, जिस दिन से चुनाव की घोषणा हुई उसी दिन से मन बना लिया था कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार रहे, ताकि अमन चैन बना रहे। ये पूरा जनता का मन है। और जिस दिन से टिकट मुझे मिला है उस दिन से मेरे क्षेत्र में जनता के अंदर खुशी का माहौल है। वो पूरा लग करके सब लोग मेहनत करके और ठीक परसेंटेज में वोट पोल होगा और अच्छी लीड लेकर के हम विधानसभा में जीत का परचम लहराएंगे।
बाकी आप लखनऊ के मोहनलालगंज विधानसभा से अपने दावेदारी, बीजेपी की तरफ से दावेदारी दे रहे हैं, तो अभी ये है कि आप उस विधानसभा में कौन-कौन सी मुख्य तौर पर समस्याएं आपको देखने के लिए मिली हैं?
मुख्य तौर से समस्याएं जो दिखी वो खास करके कुछ रोडों की स्थितियां गड़बड़ हैं और लोगों में जो पुलिस का उत्पीड़न रहा है, क्योंकि पुलिस जो है काफ़ी हद तक ये नहीं चाहती थी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, भारतीय जनता पार्टी को बदनाम करने का कहीं ना कहीं काम पुलिस विभाग भी किया है। कुछ थाने में ऐसे ऐसे जैसे इंस्पेक्टर आए और वो अगर ये जान गए ये बीजेपी का वर्कर है तो उससे अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। उन सबको मैं लाइन से लगा दूंगा बिल्कुल, और सरकार में उनकी पूरी सूचनाएं पहुंचाऊंगा, क्योंकि अभी जो नीचे होता था विधानसभा में वो सपा का विधायक था, अब मेरे से यहाँ सरकार में मुख्यमंत्री जी तक वो बात नहीं पहुंच पाती थी। अब एक एक बात मैं पहुंचाऊंगा, जो भी कर्मचारी गलत करेगा उसको सरकार की तरफ से दंडित करने का काम हमारे मुख्यमंत्री जी करेंगे और माहौल बिल्कुल लाइन होगा, बिल्कुल सही होगा, जनता अमन चैन से रहेगी। और सबको बड़ी खुशी है कि अब तक की आज़ादी से लेकर के अब तक भारतीय जनता पार्टी का यहाँ पे विधायक नहीं बन पाया। ये एक भी बड़ी खुशी है कि इस बार जनता सोच रही कि इस बार हम वो सारे रिकॉर्ड तोड़ करके भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलाएंगे, तो कमल खिलेगा। मोहनलालगंज में एक सौ छिहत्तर मोहनलालगंज विधानसभा से विधायक चुन करके वो लोग विधानसभा तक पहुंचाने का संकल्प ले लिए हैं और वो तय है, उसमें दो राय की कोई बात नहीं।
सर, आपने अभी जो वहाँ की समस्याएं बताई हैं उसमें मुख्य रूप से सड़कों की बात की है, लेकिन मोहनलालगंज में अगर आया जाए तो वहाँ पर दिखता है कि काफ़ी विकास कार्य वहाँ पर होना है, क्योंकि वहाँ पे अभी प्रॉपर सुविधाएं नहीं हैं। उन सुविधाओं को लेकर भी आपको बहुत सारा काम करना है, किस तरीके से बहुत विकास कार्य करना है, क्योंकि वहाँ पे मार्केट वगैरह भी अभी देखने को नहीं मिलता है कि जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं वहाँ सब्जी मंडी और, और जो ज़रूरत की जो है काफ़ी विकास उसमें होना है। किस तरीके से उन सबको किस तरीके से काम करेंगे और कैसे किया जाएगा?
सबको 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 बहुत अच्छी तरीके से इसी पाँच साल में सब चीज़ें, सारी चीज़ें वहाँ हो जाएंगी। हमारे मुख्यमंत्री जी तो ये चाहा करते थे उन तक बात पहुँचाएं, लेकिन विधायक अपना ना होने की वजह से क्षेत्र की समस्याओं को लेकर के कभी विधानसभा में रखी नहीं। अगर उनको रखते होते तो विकास कार्य काफ़ी हद तक वहाँ हुए होते। लेकिन एक वो जो भावना रहती है लोगों में ना कि हम सपा के हैं, सरकार हमारी नहीं है, या हम बसपा के हैं, सरकार हमारी नहीं है, तो वो बिल्कुल अलग रखते हैं अपने आप को, छुआछूत जैसे बीमारी समझते हैं कि हम उनके पास नहीं जाएंगे। ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। आप जनता ने आपको चुना है और जनता का काम करने के लिए आप आए हैं, तो मूलभूत चीज़ों को, वहाँ की जो स्थितियाँ हैं, जो उनको तो आप विकास कार्य को तो रखना चाहिए। और ये मैं बराबर एक एक चीज़ रख करके प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री जी से पूरे काम कराने का काम करूँगा, कोई भी कमी नहीं रहेगी। पाँच ही साल में वहाँ की बिल्कुल रूपरेखा बदल जाएगी।
बाकी आपने अभी कई चीज़ें बताई हैं, कई समस्याएं भी बताई हैं और आप क्या करने वाले हैं।
सबसे
तो आपको अगर जनता वहाँ मौका देती है तो आपकी प्राथमिकता, मतलब सबसे पहला नंबर किस कार्य को देंगे, सबसे पहला काम क्या करेंगे?
सबसे पहले सबसे पहले वो मुख्यमंत्री जी से, सरकार से एक प्रस्ताव रखेंगे सबसे पहला कि कन्या डिग्री कॉलेज हमारे क्षेत्र में एक हो जाए, ताकि हमारे क्षेत्र की बहन बेटियों को कोई तकलीफ़ ना रहे, कम से कम शिक्षा का अच्छा वो मिले उन लोगों को अच्छी तरीके से। और दूसरा काम, जो रोडें हैं, कई पुल ऐसे बनने वाले हैं जो क्रॉसिंग में जो है दिक्कतें होती हैं, जाम की स्थितियां होती हैं, वो भी काम हम करेंगे। कोई भी कमी नहीं रहेगी, इसी पाँच साल में सरकार से सब पूरा करा देंगे। लोगों को ये दिखने में लग जाएगा कि काम हुआ है, क्योंकि मुझे वो चोरी नहीं करनी है कि मैं विधायक बन गया तो फिर मुझे घर बना लूँ, मैं कोई हवेली बना लूँ या मैं कोई जहाज़ खरीद लूँ। मुझे इन सब चीज़ की चाहत नहीं है। बहुत से सिंपल और साधारण जीवन जीता हूँ।
और वो काम नहीं करना है, पूरा का पूरा पैसा जनता के बीच में, पूरा लोगों के बीच में मीटिंग करके पूरी चीज़ें रख करके उन लोगों को दिखा दूंगा कि ये धन है, इस तरीके से सरकार ने ये कर रही, ये काम हो रहे हैं। विश्वास में लेके ही काम करेंगे, किसी कोई काम ऐसा नहीं होगा कि कोई व्यक्ति उंगली उठाए कि ये गलत है।
बाकी आप कई बार मतलब आप लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं, जब से इलेक्शन की भी बात हुई है और पहले से भी आप लोगों के बीच बने रहे हैं, तो आपको लोगों से किस तरीके का समर्थन मिल रहा है?
समर्थन इस तरीके से मिल रहा है, पूरा पूरा रात दिन फोन आते हैं, मैं पहुंच नहीं पा रहा हूं सब जगह, क्योंकि इतना कम समय में कैसे जो है तीन चार सौ गांव हैं, तो एक तरफ से पहुंच पाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन सारे लोग इकट्ठे रहते हैं कि हमारे यहाँ ये, हमारे यहाँ ये, हमारे यहाँ ये। लेकिन मैं समझाता हूँ कि कहीं मैं पहुँच जाता हूँ, कहीं मेरी पत्नी पहुँचती है, कहीं बेटा पहुँचता है, कहीं भाई पहुँचते हैं, सब लोग बराबर हैं बीच में। और आप, आप जो है अपना अपना बूथ लग करके जिताइए, जिताने का काम करिए। और चुनाव के बाद भी हम फ्री होंगे तो आपके गांव घर आएंगे, बराबर सबसे बैठ के मिलेंगे, पूरा समय रहेगा। इस समय तेईस तारीख का चुनाव है, वोटिंग पड़नी है तेईस तारीख को, आज सोलह तारीख हो गई है, समय इतना कम है। सब लोग अपने आप को ये समझ लीजिए कि अमरेश रावत ही हैं और खुद कैंडिडेट हैं, समझ करके मेहनत कर लीजिए। आप लोग विधायक होंगे, ये नहीं लगेगा कभी कि आप स्वयं के विधायक नहीं हैं और हम आपकी जेब के विधायक रहेंगे। आप कभी ये नहीं एहसास होने देंगे कि कोई विधायक बड़ी भारी तोप है जो आपके नज़दीक नहीं रह सकता, ऐसा कुछ नहीं होने देंगे।
बाकी सर, मीडिया एक सशक्त माध्यम है अपनी बात रखने का, तो मीडिया के माध्यम से आप अपनी क्षेत्रीय जनता को क्या कहना चाहेंगे?
हम क्षेत्र की जनता को इस चुनाव की स्थिति में यही कहेंगे कि आप लोगों ने जो संकल्प लिया है इस विधानसभा में, वो लग करके सबसे पहला यही काम करिए और हम आपको आपके मान सम्मान में किसी प्रकार की आंच नहीं आने देंगे और आपके बीच में जितने भी विकास कार्य हैं सभी पूरे कराएंगे और आपके बीच में मिल करके, आपके बीच में बैठ करके सभी चीज़ों का निवारण करने का काम करेंगे। आपको ये नहीं लगेगा कि कोई विधायक है, आपको ये लगेगा कि हमारा बेटा है, हमारा भाई है। हम आपके बेटे और भाई के बीच में बन करके पूरे काम करेंगे, ये उनको मेरा जो है वादा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया Shakhsiyat में अपना समय देने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
प्राइम टीवी के शो Shakhsiyat में आज हमने आपको रूबरू कराया है अमरेश कुमार रावत से, जो कि मोहनलालगंज विधानसभा से बीजेपी की दावेदारी कर रही है। उन्होंने अपनी जर्नी पर हमसे बात की है। उन्होंने काफी कुछ अपने बारे में बताया कि किस तरीके से उनका आज तक का सफर रहा है। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई Shakhsiyat के साथ में। तब तक आप देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।